सो गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आई अप्रेंटिसशिप job के बारे में, जहां पर केनरा बैंक हायरिंग कर रहा है लेटेस्ट job के लिए। अब यहां पर अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना चाहिए, जहां पर आपकी मंथली सैलरी की बात करें तो यहां पर पंद्रह हज़ार रुपये रहने वाली है। उसके साथ यहाँ पर जो है आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी ये देखने को मिल जाती है। टोटली हंड्रेड परसेंट ये आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब रहेगी, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन जॉब रहेगी। तो एंड तक वीडियो को देखना और सारी डिटेल्स मैं यहाँ पर आपको बिल्कुल अच्छे से समझाऊंगा किस तरीके से आपको इसमें अप्लाई करना है, आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, सब कुछ मैं ए टू जेड यहाँ पर अब आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ। सो मेक श्योर जो भी चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जो उसे लाइक कर देना और जो भी स्टेप यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा उसको अच्छे से एंड तक फॉलो करना। सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी गवर्नमेंट की अप्रेंटिसशिप के बारे में। तो यहाँ पर ये अप्रेंटिसशिप होती क्या है उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर थोड़ा बता देता हूँ। सो गाइज, ये बेसिकली आपकी पेड ट्रेनिंग दी जाती है आपको यहाँ पर विद क्लास इंस्ट्रक्शंस के साथ, जहाँ पर ये वर्कर्स को हाईली एजुकेट करते हैं ताकि आगे जाके आपको और भी अच्छी job यहाँ पर मिल जाए। तो ये आपकी पेड ट्रेनिंग रहेगी जहाँ पर गवर्नमेंट आपको पैसा खुद देगी, ठीक है, और डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में वो आएगा। किस तरीके से सब कुछ यहाँ पर अभी मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो गाइज, मैं अभी आपको बिना किसी देरी के अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ, वहां पर आपको मैं डिटेल में समझाऊंगा किस तरीके से आपको इसमें अप्लाई करना है, आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, ठीक है। तो बिना किसी देरी के अभी हम चलते हैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर। So without any further ado let's begin. So guys, जैसे कि भी आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपको इसमें अप्लाई करना है। तो आपको क्या करना है, गूगल पर आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है केनरा बैंक। केनरा बैंक जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहली वेबसाइट देखने को मिल जाती है। आपको सिंपली क्या करना है, उस पर क्लिक नहीं करना है, आपको नीचे आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं करियर्स लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, सिंपली इस करियर्स पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रिक्रूटमेंट अभी यहाँ पर केनरा बैंक की चल रही है, जिसमें आपको अप्रेंटिसशिप यहाँ पर केनरा बैंक की तरफ से देखने को मिल जाती है। तो आपको क्या करना है, इस पर सिंपली आकर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Canara engagement of graduate apprenticeship under apprentices act 1961 for F Y two thousand twenty four to twenty five. तो बिल्कुल लेटेस्ट यहाँ पर आपके लिए ये job आई है, अप्रेंटिसशिप आई है। तो आपको अभी करना क्या है, ये जो पीडीएफ आपको दिख रहा है सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक पीडीएफ ओपन देखने को मिल जाएगी कुछ इस तरीके की, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह सब चीज़ इन्होंने बताई है। इसके बारे में हम सारी चीज़ यहाँ पर डिटेल में समझेंगे। और उसके साथ यहाँ पर मैं आपको बता दूं ये जो वैकेंसी है वो तीन हज़ार स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर आई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नंबर ऑफ ट्रेनिंग सीट 3000, ठीक है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। तो सभी स्टेट में यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल जाएगी। एक एक करके वो सारी चीज़ यहाँ पर मैं अब आपको समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट डेट है। इंपॉर्टेंट डेट जानना हमारा बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर इवेंट जो है आपको Nets education dot G O V dot in पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट करना है। तो इसको अभी हम यहीं पे छोड़ देते हैं, बाकी अभी हमें डेट के बारे में जान लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 सितंबर 2024 से यहाँ पर जो है रजिस्टर स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि कल से ही स्टार्ट हुए हैं और कब तक चलेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगले महीने की 4 तारीख तक आपको ये यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी जितना आप यहाँ पर रजिस्टर कर लेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा यहाँ पर रहेगा। ठीक है, तो ये आपकी मैंने स्टार्ट डेट और क्लोजिंग डेट यहाँ पर आपको मैंने बता दी है। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स ऑफ ट्रेनिंग सीट्स हैं वो उसके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर आपकी नंबर ऑफ ट्रेनिंग सीट जो है 3000 देखने को मिल जाती है। अलग अलग कैटेगरी में आपको देखने को मिलती है, S C, S T, O B C, general वगैरह सब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। उसके साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी कितनी सीट्स आपकी यहाँ पर जो है अवेलेबल है, जनरल की कितनी है, ओबीसी की कितनी है और एस सी, एस टी की कितनी है, आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो है इन्होंने बताया ये ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए अप्रेंटिसशिप है, तो आप यहाँ पर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं a candidate must be either, तो यहाँ पर आपको citizen of India, subject of Nepal, subject of Bhutan, यहाँ पर जो है इसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, उसके साथ साथ यहाँ पर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है मिनिमम एज देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो मिनिमम एज है वो 20 ईयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम 28 साल यहाँ पर रहनी चाहिए। ठीक है, और यहाँ पर जो आपका बॉर्न है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं 1 तारीख 19 सितंबर 1996 से लेकर 1 तारीख 9 सितंबर 2004 तक की यहाँ पर रहनी चाहिए। ठीक है, उसके साथ यहाँ पर जो है आपका एज रिलैक्सेशन लिमिट इन्होंने यहाँ पर बताई हुई है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर देख लेना। यहाँ पर जो है एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पर 5 साल का है। ठीक है, इसी तरीके से 3 ईयर्स का आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर जो है 10 ईयर्स का देखने को मिल जाता है, जो भी डिसेबिलिटीज़ है, ठीक है, उन कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पर वो सारी चीज़ आपको अच्छे से देखने को मिल जाएगी, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लेना। ओके, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री यहाँ पर रहनी चाहिए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, जहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वो रहनी चाहिए, क्वालिफिकेशन इक्विवेलेंट रहनी चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत। ठीक है, तो वो सारी चीज़ इन्होंने यहाँ पर बताई हुई है। टेस्ट ऑफ लोकल लैंग्वेज, तो यहाँ पर आपके पास टेंथ की ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए, सर्टिफिकेट एविडेंस होना चाहिए। ठीक है, कहाँ से आपने ये मतलब किया टेंथ ट्वेल्थ। उसके साथ साथ यहाँ पर जो आपको लोकल लैंग्वेज के बारे में इन्होंने बताया, जहाँ पर लोकल लैंग्वेज टेस्ट आपको देना होगा, वो आगे जाके ट्रेनिंग में ये सब चीज़ें होंगी, जहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। उसके साथ साथ आपका जो है यहाँ पर लोकल लैंग्वेज टेस्ट भी लिया जाएगा। ठीक है, और अगर आप इसको पास नहीं कर पाए तो आपका यहाँ पर जो है इसको फेल ही माना जाएगा। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। उसके साथ साथ यहाँ पर आपका फिजिकल मेडिकल फिटनेस देखी जाएगी, जहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो मेडिकल फिटनेस में आपकी आइज़ वगैरह के बारे में यहाँ पर जो है बताया जाएगा, वो मैं आगे आपको बताऊंगा।
बाकी यहाँ पर जो है आपका फिजिकल मेडिकल फिटनेस टेस्ट भी होगा, तो उस चीज़ के लिए भी आपको यहाँ पर मेडिकली फिट रहना ज़रूरी है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। बाकी यहाँ पर मेडिकल फिटनेस के लिए इन्होंने क्या-क्या रिक्वायरमेंट की है वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा। तो अभी यहाँ पर जो है आपको करना क्या है कि ये जितनी भी यहाँ पर इनकी टर्म एंड कंडीशंस है उसको अच्छे से यहाँ पर पढ़ लेना है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको लीव कितनी मिलेगी और यहाँ पर जो आपकी ट्रेनिंग होगी वो उसके बारे में यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो जो अदर टर्म एंड कंडीशन है वो यहाँ पर अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की इन्होंने यहाँ पर दी हुई है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो प्रोफाइल जो आपकी यहाँ पर रहेगी वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसको as a treated not an employee माना जाएगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। और स्टाइपेंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है पंद्रह हज़ार रुपये, जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया था। और इसमें से आपको मैं बता देता हूँ जो केनरा बैंक आपको पेमेंट करेगी वो दस हज़ार पाँच सौ होगी, बाकी की चार हज़ार पाँच सौ आपको गवर्नमेंट आपको स्टाइपेंड यहाँ पर देगी, जो कि आपका डायरेक्टली बैंक अकाउंट में यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पर आवर्स ऑफ वर्क आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पर आपकी ऑन जॉब ट्रेनिंग यहाँ पर दी जाएगी, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पर ओवर टाइम के लिए इन्होंने बोला है, तो यहाँ पर कोई भी आपका ओवर टाइम का वर्क नहीं रहेगा, तो इस चीज़ के लिए बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। लीव की बात करें तो आप पे ट्रेनिंग के ड्यूरिंग कितनी लीव ले सकते हैं, तो साल में बारह छुट्टी आप ले सकते हैं। अगर आपको इमरजेंसी होती है तो चार दिन की आप ले सकते हैं, वो इन्होंने यहाँ पर बताया हुआ है। बाकी हॉलीडेज़ के बारे में आपको बैंक अपने हिसाब से यहाँ पर बता दिया करेगा। कंडक्ट एंड डिसिप्लिन की बात करें तो यहाँ पर आप इसको अच्छे से अपने पढ़ लेना, यहाँ पर जो है आपको बहुत सी सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी। कॉन्ट्रैक्ट बेस ये अप्रेंटिसशिप आपकी यहाँ पर रहने वाली है, उसके बारे में इन्होंने यहाँ पर डिस्कस किया है, तो आप इसको अच्छे से समझ लेना। और कोई भी इनकी अगर टर्म एंड कंडीशन को नहीं मानता तो आपको जो है टर्मिनेट कर दिया जाएगा इनके कॉन्ट्रैक्ट से, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। बाकी की डिटेल्स आपको अदर इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अभी मैं आपको सिलेक्शन प्रोसेस और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में बता देता हूँ। तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल करना है सबसे ऊपर, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वेबसाइट है, ठीक है। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये ओपन नहीं होगी, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। मैं इसका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके ही आप इसको ओपन करना, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस वेबसाइट को ओपन करके रखा हुआ है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम यहाँ पर आपको नेट्स की तरफ से देखने को मिल जाती है, ministry of education government of India. तो हंड्रेड परसेंट ये आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से ये अप्रेंटिसशिप रहने वाली है। तो यहाँ पर मैं अब आपको बताता हूँ किस तरीके से आपको इस अप्रेंटिसशिप जॉब के लिए अप्लाई करना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर स्टूडेंट देखने को मिल जाता है, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। तो गाइज अब आपको क्या करना है, यहाँ पर स्टूडेंट रजिस्टर पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एनरोल के लिए यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं कुछ डॉक्यूमेंट टाइप, जहाँ पर ये मैंडेटरी है आपके पास रहने चाहिए। तो पहले नंबर पर आप यहाँ पर देख सकते हैं आधार कार्ड आपके पास यहाँ पर रहना चाहिए। उसके साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं वैलिड पर्सनल ईमेल आईडी आपके पास रहनी चाहिए एक्टिव अकाउंट के साथ, जहाँ पर आपको लॉगिन करना पड़ेगा। मोबाइल नंबर आपके पास रहना चाहिए active, passport size photograph format आपके यहाँ पर रहनी चाहिए लेस देन वन एम बी।
उसके साथ यहाँ पर आधार कार्ड आपके पास रहना चाहिए बैंक डिटेल के साथ, यानी कि कनेक्ट रहना चाहिए आपके पैन कार्ड से। उसके साथ यहाँ पर क्वालिफाइंग डिग्री आपके पास रहनी चाहिए, प्रोविजनल सर्टिफिकेट होना चाहिए जिसका फॉर्मेट आप देख सकते हैं पीडीएफ फॉर्म में यहाँ पर रहेगा और एक एमबी से कम का यहाँ पर रहना चाहिए। First page of bank passbook यहाँ पर आपके पास रहनी चाहिए, बैंक अकाउंट स्टेटमेंट रहनी चाहिए, फॉर्मेट आपका यहाँ पर पीडीएफ रहेगा, लेस देन वन एमबी यहाँ पर रहेगा। अगर आपके पास ये सारी चीज़ हैं तो आपको क्या करना है, येस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और इस कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर और कैप्चा करने के बाद captcha like two four plus four कितना होता है, एट होता है, एट लिख के यहाँ पर सेंड ओटीपी पे क्लिक करना। उसके बाद आपको एक ईमेल पर ओटीपी आएगा और एक आपके मोबाइल नंबर पर। देन आपको क्या करना है, अपना ईमेल वाले ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है और इसी तरीके से मोबाइल वाले नंबर को यहाँ पर जो ओटीपी आएगा उसको यहाँ पर डाल देना है। इतना करने के बाद जैसे आप यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, सबमिट करेंगे, आपको ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म देखने को मिल जाएगा। और इतना करने के बाद आपको ये स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब आपको इसको अच्छे से फिल कर देना है, यहाँ पर आपको येस कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको कितने साल का एक्सपीरियंस है वो सब चीज़ यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है, या फिर फ्रेशर है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो ये छोटा सा फॉर्म आपका है, तो आप इसको अच्छे से अपनी पर्सनल डिटेल्स के साथ भर लेना। यहाँ पर आपका आधार कार्ड का नेम आ जाएगा, date of birth, gender, gender आपका यहाँ पर आ जाएगा, कैटेगरी आ जाएगा, आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर लिख देना, अपलोड कर देना आधार कार्ड की फर्स्ट और सेकेंड फ्रंट पेज को। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना इंस्टीट्यूट, किस इंस्टीट्यूट से आपने पढ़ाई की है वो आ जाएगी। तो ये सारी चीज़ आपको डिटेल फिल कर लेनी है। एजुकेशन टाइप यहाँ पर आपको अपना लिख देना है, किस तरीके से आपने कौन सी कोर्स को लेकर आपने यहाँ पर पास आउट किया था। तो ये बेसिक सी डिटेल्स हैं जो कि आपको यहाँ पर फिल कर लेनी है। और इतना करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, इस पर यहाँ पर कैप्चा डालने के बाद इसको सिंपली सबमिट कर देना है। आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। बाकी आपको मैंने अच्छे से ये सारी चीज़ डिटेल में समझा दी है। बहुत ही अच्छी अप्रेंटिसशिप आपको सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से देखने को मिल जाती है। सो गाइज, अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और Instagram पे डीएम कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलूंगा आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में। सो अभी के लिए बाय गाइस, टेक केयर, जय हिंद।